कि यहां पर सेट 3 फाइनल हो चुका था यह हमारा सेट 4 आज का है ठीक है इस डेट में फर्स्ट शिप्ट जो है इसको यहां पर हम डिस्केशन करेंगे अगर देखेंगे इसमें किस तरह सा कोशन आपको पूछा गया था ठीक है कोशन को देख लिए कोशन क्या है कोशन देखें कि हाफ nine के सनक्षड के लिए निमली खीत में से क्या किया जाना चाहिए ठीक है सनक्षड मतलब उसको बचा कि रखने के लिए ठीक है तो यहाँ पर व्चांड सेथिद निमली खीत Вас तो आप क्या करेंगे कि यहां पर उस से समान ने जो कोला होता है ठीक है और पेक्टोलियूम इसी से क्या होता है विद्धूत उरजा उत्पन होता है तो इसी साफ से यह जो आपका option है यह आपका सही अंचर होगा कि air conditioning या यहां पर उस्वार का उप्योग नहीं करना चाहिए ठीक है तो यह आपका option number a यहां पर सही हो जाएगा ठीक है यहां पर स्वार कूकर का उप्योग बिलकुल नहीं करना चाहिए तो यह तो भाई यह होका रही इसके बाद से सी देखिए इससे भी आपका उर्जा बचेगा बाकी यह है ठीक है किसका तो आंसर हो जाएगा option number a इसका आंसर हो जाएगा इसका बाद देखिए नेक्स कोर्शन आपको पुछा गया है कि नीचे दिया गये कथनों पर विचार के जिए और सही उत्तर का चैन के जिए ठीक है तो फर्स् में बेवस्चित करने का परियास की आजीन में क्या था परतेक में तीन तत्तों थे ठीक है इसको याद रखना जैसे माली यहां पर आपको क्या था है कि लीधियम है सोडियम है और पोटैसियम है इसका कितना होता परमारु भार साथ होता इसका कितना होता है 49 ठीक है इसका 49 तो उन्तालीस और साथ दोड़ेंगे कितना जागा यह चार 46 बाइद दो करेंगे इसका 46 बाइद कितना जागा 23 तो यहां पर आउसद परमारी और वहार कितना जागा तो इसे साथ यह तो आपका नहीं होगा अप्शन आपको यहां है कि यह पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सा तत्यों जो है दिद्रफण बाइद ताकि जो यह सीरिज होती है वह क्या होती है कि यहां पर आपके पोटीसियम पहले जब शब्से जब्साइद क्या होता है इसके बार से सोडियम, पोटेसियम, सोडियम, कैलसियम, मैंगनीसियम, इसके बाद से होता है, एलमुनियम, के बाद से आपका क्या होता है, आइरन होता है, उसके बाद से यहाँ पर आपका क्या होगा, लेड होगा, लेड के बाद से क्या होगा, हैडोजन होगा, तो इस तरह से आपका क क्या होगा कि यह आपका श्रीज होता है आपका धातू की अभिक्रिया सिलता ठीक है धातू की अभिक्रिया सिलते सबसे ज्यादा धातू की अभिक्रिया सिलता ठीक है इसको याद रखिएगा यह आपको इस तरह से होता है सबसे जाद आप देखेंगे कि सबसे ज्यादा इसमें क्या है आपका इसे क्या हो जाएगा यह आपका सीरीज आ italiano मां एधताइ चाहिए का अविप्री अभिक्रियस सिल कौन हो गाओ दातु में कि यह होता है आपका हो होता है अयूँ कॉ Sahagus award से पीछे में आता है ईयूँ गोल्ड होता है कि आपके यहां यहां पर यहां पर पूछ रहाता है कि केल्सियम हो गई यहां पर आपका यह है कि किसके बराबर होता है यहां पर आपको यहां पर यहां पर आपका है यहां पर आपको तूले प्रतिरोद बताना है यहां पर फिगर दिया गया है यह और वी यह और वी इनके किसमें मद्धने तूले परतिरोद आपको बताना है तो यहां पर देखेंगे यह 3 और वी पर निकालें को आपको तूले परतिरोद कितना यहां पर यहां पर आपका आ जाएगा यहां से अगर आप मालिए तूलव परतुर निकाले आर डैस से इसे चु दिखा रहे है तो आर तूलव परतुर इसका इन दोनों का तूलव परतुर कितना जागा 6 अर डैस इतना जागा अब 6 ओम और क्या है ये 3 ओम ये आपके किसमे होंगे शमांतर करम में ठूट है और R यहाँ पे dash plus यह हो जागा 3 तो R dash के value कितने है यहाँ पे 6 ohm है तो 6 into यह कितना हो जागा 3 और यहाँ पे 6 प्लस जागा 3 तो यह कितना हो जागा यह हो जागा 8 by 9 ठीक है तो R double dash यहाँ पे जब निकालेंगे तो पहले इसको series में करेंगे इन दोनों का जो भी आपका तूले प्रतुरूद आएगा उन तो यह जो आपका प्रतुरूद दिया है इन दोनों को यहाँ पे मंतर करम में solve करेंगे तो यहां पर डबल डास से इसको डिनोट कर रहे हैं इसके बाद से आप वहां पर दो उम बता सकते हैं ठीक है इसके बाद देखें नेस्ट कोशन आपको यहां पूछा गया है कि सवस्वयोजी योगीक समानता निम्में से कौन सा गुरुद्धम परदर अलग होते हैं ठीक है उसके बाद से है यह एलक्तानों की साजयदारी से बनते हैं और यह समान के आयन नहीं बनाते हैं ठीक है यहां पर आपको यह क्या हो जागा कि कौन सा गुरुद्धम तो इसका option number D होगा कि यह कार्बनिक विलायक में विले नहीं होते हैं ठीक है और य इसका option क्या होते हैं इसका option जो है कि इसमें परदर्शित यह आपको जो है यह गुरुद्धम परदर्शित नहीं करते हैं जिसका option number D यहां पर होगा कि कार्बनिक विलायक में यह विले नहीं होता है कि अप्शन नमबर डी आंसर सोही होगा इसके बाद है नेक्स कोसन अपको है कि दोवे राइन के त्रीक का उपलबदी क्या थी त्रीक नियम उसमें उपलाब्दी क्या था कि अन्यों की परमाज़कता का अध्यन करने का पहला परियास ठीक है उसके तत्तों के गुण धर्मों तो यहां पर मादू दर्माद के साथ जोड़ेने का पहला परियास था आपका ठीक है इसका अप्सिन आपको यहां पूछा गया है कि दो माध्यमों को प्रिथक करने वाली इंट्रोफेस पर आपक्ति प्रकास किरण के मार्ण नीचे दिये गए चितर में दर्साया गया माध्यम B के सापेक्स माध्यम A के अपरतनांग के बराबर है ठीक है तो यहाँ पर देखेंगे माध्यम यह मीडियम B है यह मीडियम A है ठी छाइक्स हे साँपिक्स का परतनाई कितना हो यह ब्लिगे is a4-5 दिग्री और यहां पर कितनाوت 50 इन्थ तो इन इसको रूट तू से कुणा कर देंगे कितना हो जाएगा यहां पर यह रूप टू से को अंसर हो जाएगा तो इस तरब से आपको माध्यम A B के साथ यहां के बराबर आपको बताना था तो इस तरह से शॉल्ब करेंगे यह आपका निकल के आजाएगा रूट टूस का अंसर हो जाएगा ठीक है इसका पार देखें नेक्स कोशन आपको यहां पर है कि ब्लीचिंग पाउडर बनाने में सामिल सही राशानी अभिक्रिया की पहचान के जिए ठीक है ब्लीचिंग पाउडर बनाने पर यहां पर सही राशानी अभिक्रिया की पहचान करना है तो यहां पर देखेंगे इस अपका है ब्लीचिंग पाउडर का फार्मूला क्या होता है वालग का, CAO, CL2, ठीक है, इस अब धिरिए आम देखें का, यह अप्सन नमर्बर D, जो है, इसमें देखें, कल्सियुम हाइडक्साइड है, कलोरीन से यहाँ पर जो है reaction कराए गया तो calcium यहाँ पर oxy chloride बना है bleaching powder ठीक है इसको बोलते हैं यहाँ पर कि यह आपके bleaching powder ठीक है bleaching powder है यह आपका और यहाँ पर हाइडोजन है तो इसका option क्या हो जाएगा option को सब्सक्राइब लाइक शेयर करिए ठीक है और कोई भी यहाँ पर जो question जो बस जा रहा है ठीक है उसको हम next class में उसको जो है अच्छे से explain करेंगे ठीक है तो मिलते हैं नेक्स क्लास में तब तक thank you so much